Good morning everyone. आज कर रहे हैं हम लोग Class-12 मैथ्स nios का चैप्टर 8 Complex Numbers, और आज हम कर रहे हैं इसकी एक्सरसाइज 8.1। तो पढ़ते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन कह रहा है simplify each of the following using I. यहाँ पर एक टर्म दिया है आई, इसकी मदद से आपको इनको सिंप्लीफाई करना है, या ये कहें कि जितना आप इनको सॉल्व कर सकते हैं उतना कीजिए, इसकी मदद आप ले सकते हैं। अब समझते हैं कि ये है क्या। देखिए, आपके पास इस क्लास में एक नई टर्म बोल लीजिए या एक नए टाइप का नंबर बोल लीजिए, वो आ गया है। उसको कहते हैं बच्चे इमेजिनरी नंबर। आपने क्लास 10 तक जितने भी टाइप्स के नंबर पढ़े हैं, जैसे कि नेचुरल, प्राइम और रेशनल, इंटीजर्स, यानी कि प्लस वाले 1 2 3 और 2 3 5 7, ये सब, rational one upon two, minus one upon two, minus three, four, ये सब, और ज़ीरो पॉइंट सेवन थ्री ये, और इरेशनल नंबर, इरेशनल नंबर मान लो zero point seven three two five ऐसा करके, irrational, rational, prime, co prime, integers, odd, even, जितने भी टाइप्स के आपने नंबर पढ़े हैं वो सारे के सारे होते थे रियल नंबर। और हमने उनसे रिलेटेड क्वेश्चन भी सॉल्व किए, जितने भी क्वेश्चन हमने टेंथ क्लास तक सॉल्व किए उन सब में ही रियल नंबर्स आते थे और उनको हम सॉल्व भी कर लेते थे, माइनस को इधर ले जाते थे, प्लस हो जाता था किसी भी तरह। लेकिन इस बार जो आपके पास नंबर आया है उसका रिप्रेजेंटेशन देखिए। हमने जितने भी बार क्वेश्चन सॉल्व किए तो वहां पर हमने इस तरह से क्वेश्चन देखे और इसको हम बाहर लेके आते थे और प्लस माइनस टू कह लेते थे। रूट के अंदर अगर 16 दिख रहा है तो आप इसको आसानी से बाहर लेके आते थे और प्लस माइनस फोर करते थे। लेकिन एक नया टाइप का नंबर कि अगर माइनस फोर हो तो इसको बाहर कैसे लेके आए, अब ये बाहर नहीं आ पाएगा। तो इसके लिए एक ट्रिक इस्तेमाल की गई, यानी कि इसको हम ऐसे तो एज इट इज़ नहीं ला सकते, इसके लिए इसको क्या कर लेते, इसके साथ थोड़ा सा सिंप्लीफिकेशन या कह लेते हैं हम लोग ट्रिक यूज़ कर लेते हैं कि 4 को 4 इंटू माइनस वन हम लिख सकते हैं, उसके बाद हम 2 को बाहर लेके, 4 को बाहर लेके आ सकते हैं 2 के साथ और माइनस वन को रूट के अंदर रहने देते हैं। अब फिर से यही बात कि रूट के अंदर तो अभी भी माइनस में है, इसके लिए उन्होंने रिप्रेजेंटेशन दे दिया आयोटा। ये इसके लिए एक टर्म यूज किया गया, एक सिंबल यूज किया गया जिसको कहते हैं आयोटा। बस यही है इमेजिनरी नंबर, यानी कि रूट के अंदर अगर आप कभी ऐसे नंबर देखें माइनस फाइव, माइनस सेवन, तो ये नंबर कहलाते हैं हमारे इमेजिनरी नंबर। और इनको रिप्रेजेंटेशन देने के लिए एक टर्म, एक सिंबल हमने यूज किया, उसको कहते हैं आयोटा। आयोटा ओके, तो ये तो हो गया इमेजिनरी नंबर की कोई भी नंबर जो रूट के अंदर हो माइनस में, देखिए हम यहाँ पर ऐसे नहीं बोल रहे, ये माइनस ये नहीं है इमेजिनरी नंबर, रूट के अंदर अगर माइनस में है ये ऐसे, ये रूट के अंदर माइनस में माइनस फाइव, या रूट के अंदर माइनस सेवन, या रूट के अंदर माइनस सिक्सटीन, ये सारे के सारे नंबर हो गए हमारे, सॉरी ये नहीं, ये वाले सारे नंबर हो गए इमेजिनरी नंबर। ठीक है, तो इसको सॉल्व करने के लिए हमने एक ट्रिक इस्तेमाल करी और उसके लिए एक रिप्रेजेंटेशन दिया सिंबल, वो आयोटा हो गया, और इसको हम आयोटा की फॉर्म में लिख सकते हैं। यही हमें क्वेश्चन में करने के लिए कह रहे हैं। ठीक है, अब देखिए इसको यहाँ पे अप्लाई करते हैं, रूट ट्वेंटी सेवन, ए पार्ट इसका माइनस का ट्वेंटी सेवन, तो देखिए ट्वेंटी सेवन को हम लिख सकते हैं रूट के अंदर twenty seven into minus one, इससे कोई वैल्यू में तो फर्क पड़ेगा नहीं, लेकिन इससे ट्वेंटी सेवन एक पॉजिटिव नंबर में आ गया और इसको हम लिख सकते हैं nine into three into minus one, minus one तो ऐसे ही रहा, ट्वेंटी सेवन को हमने नाइन इंटू थ्री लिख दिया। अब नाइन के लिए बाहर निकाला जा सकता है थ्री और अंदर बचेगा थ्री और इंटू माइनस वन, थ्री भी बच रहा है और माइनस वन भी बच रहा है। अब इसको हम लिख सकते हैं root three into root minus one लिख सकते हैं, यानी ये जो थ्री इंटू वन है, थ्री इंटू माइनस वन, ये एक ही रूट के अंदर है, मैंने इसको दो अलग अलग रूट में ऐसे इस तरह से रिप्रेजेंट कर दिया कि थ्री इंटू माइनस वन को रूट थ्री अलग लिख दिया, रूट माइनस वन अलग लिख दिया, और ये इसकी एक आइडेंटिटी होती है, समझे आप। ये मैंने आइडेंटिटी के थ्रू ही किया है, Complex Numbers की आइडेंटिटी। अब देखिए इससे क्या हो गया कि थ्री रूट थ्री ये तो ऐसे आ गया, और अभी अभी हमने किया था रूट के अंदर अगर माइनस वन हो तो उसको हम कहते हैं क्या, आयोटा। तो पूरा वैल्यू कितना हो गया, three root three into iota, या iota into three root three. ये हो गया इसका सिंप्लीफिकेशन आयोटा की फॉर्म में, यानी माइनस का रूट ट्वेंटी सेवन को आप आयोटा थ्री रूट थ्री भी लिख सकते हैं। और यहाँ पर हमने आयोटा का वैल्यू बता दिया, आयोटा इज इक्वल्स टू होता है माइनस का वन रूट के अंदर, इसके थ्रू हमने सॉल्व। ओके, अब यही रूल यहाँ पे अप्लाई कर देते हैं। देखिए माइनस नाइन को हम लिख सकते हैं, एक माइनस बाहर है एक माइनस अंदर है, nine into minus one. Okay, अब माइनस को ऐसे ही रहने दीजिए, इसको लिख देते हैं माइनस वन, और नाइन का स्क्वायर रूट करें तो वो बाहर आ सकता है थ्री, नाइन को स्क्वायर रूट करेंगे तो थ्री आ सकता है बाहर। ठीक है, अभी आ जाएगा minus three into under root minus one, और माइनस वन को हम लिख सकते हैं आयोटा, तो ये आ जाएगा माइनस का थ्री आयोटा। ओके, अब इसको चेक करते हैं, इसको हम लिख सकते हैं अंडर रूट के अंदर थर्टीन इंटू माइनस वन, तो रूट थर्टीन तो ऐसे ही रहेगा और इसको हम ऐसे लिख सकते हैं root thirteen into root minus one, और रूट थर्टीन को तो हम बाहर नहीं लेके आ सकते, ये परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, और आई, इसको लिख देते हैं हम लोग आयोटा, तो ये आ जाएगा कितना, आयोटा रूट थर्टीन, यानी कि माइनस रूट थर्टीन को हम आयोटा रूट थर्टीन भी लिख सकते हैं। ओके, तो ये हो गया इसका फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट। अब करते हैं इसका क्वेश्चन नंबर टू। क्वेश्चन कह रहा है express each of the following in the form of a plus b iota. देखिए ये जो ए प्लस बी आयोटा है बच्चे, अभी हमने जो पहला वाला क्वेश्चन किया था उसमें हमने इमेजिनरी नंबर पढ़ा था। ये इमेजिनरी नंबर कंबाइंड हो जाता है जब रियल नंबर के साथ, तो उस फॉर्म को कहते हैं Complex Numbers. पहले समझ लेते, देखिए अभी हमने यहाँ पर पढ़ा था कि अगर आप रूट के अंदर माइनस फिफ्टीन कह रहे हैं, रूट के अंदर माइनस फोर कह रहे हैं, तो इसको तो हम इमेजिनरी नंबर कह लेते थे और इसको हम आयोटा कह लेते थे कि ये आयोटा की फॉर्म में आ सकता है। ये कंप्लीट एक इमेजिनरी नंबर है, ये अपने आप में इटसेल्फ इमेजिनरी नंबर है। लेकिन अगर इसको हम ऐसा लिखें माइनस का फिफ्टीन प्लस का फाइव, तो आप देख रहे हैं ये वाला तो हो गया इमेजिनरी पार्ट और ये वाला हो गया रियल पार्ट। मतलब ये जो फाइव है ये तो रियल नंबर है, चाहे ये ऐसा ही हो माइनस फिफ्टीन माइनस फाइव, तो ये तो रियल नंबर लग रहा है, ये इमेजिनरी नंबर लग रहा है। तो जब रियल और इमेजिनरी कंबाइंड हो जाते हैं तो ऐसे नंबर्स को कहते हैं Complex Numbers. यानी ये जो पूरा नंबर बन रहा है ये कहलाएगा हमारा क्या, Complex Numbers. तो आप देखो Complex Numbers की जो फॉर्म है वो कैसी है कि एक तो इसमें रियल पार्ट है, रियल प्लस इमेजिनरी पार्ट, तो रियल प्लस इमेजिनरी पार्ट, तो रियल पार्ट को हम ए और इसको हम कह लेते आयोटा बी, तो ए प्लस आयोटा बी की फॉर्म में जो नंबर होगा उसको हम कहेंगे Complex Numbers, समझे आप। और ए और बी तो रियल नंबर हो गए और आयोटा रिप्रेजेंट कर रहा है इसको इमेजिनरी से कि ए भी रियल नंबर हो जाएंगे और आयोटा इसका इमेजिनरी नंबर हो जाएगा, तो ये पूरा पार्ट इमेजिनरी पार्ट हो जाएगा, ये पूरा रियल पार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो हमको क्वेश्चन में यही कह रहा है, वो बोल रहा है इनको ए प्लस आयोटा बी की फॉर्म में दिखाइए। मतलब आपको यहाँ पे तो केवल फाइव नजर आ रहा होगा, ये तो एक रियल नंबर है, लेकिन इसमें इमेजिनरी नंबर तो है ही नहीं। हमें तो कह रहा है कि रियल और इमेजिनरी दोनों की उसको बॉन्ड के साथ दिखाइए, मतलब दोनों को कंबाइंड करके ये दिखना चाहिए। तो अब देखिए ये जो फाइव है इसको हम बदल तो सकते हैं, वैल्यू में तो कोई चेंज नहीं कर सकते, तो इसको हम ऐसा लिख सकते हैं फाइव प्लस ज़ीरो, कोई फ़र्क तो पड़ेगा नहीं, फाइव प्लस ज़ीरो फाइव ही होता है। और इस फाइव प्लस ज़ीरो के साथ हम इसको लिख सकते हैं five plus zero into iota, अभी भी कोई फ़र्क नहीं पड़ा क्योंकि ज़ीरो के साथ मल्टीप्लाई होता है तो ये वैल्यू तो पूरा ज़ीरो ही होता है। लेकिन इस, इससे हमें एक फ़ायदा हो गया कि ये वाला पार्ट हमारा ए आ गया, यानी ये रियल पार्ट हो गया पूरा, और ये वाला पूरा इमेजिनरी पार्ट हो गया। तो आप देख रहे हैं ए प्लस ये हो जाएगा बी और ये हो जाएगा आयोटा, तो फाइव प्लस ज़ीरो आयोटा, ये हो गया हमारा फाइनल रिजल्ट। ठीक है, मतलब हमें इसको इस तरह से दिखाना है कि उसमें आयोटा भी आना चाहिए, बस इतना ही है क्वेश्चन। अब जैसे कि ये वाला देखिए, देखिए माइनस थ्री आयोटा, अब आपको इमेजिनरी पार्ट तो दिख रहा है क्योंकि आयोटा के साथ वाला तो इमेजिनरी पार्ट होता है, इसमें रियल पार्ट नहीं है, तो हम इसको ऐसा कर सकते हैं, ज़ीरो इसमें ऐड कर देते हैं, zero plus minus three iota कर सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, और ये रियल पार्ट हो गया इसका और ये इमेजिनरी पार्ट हो गया, बस यही हमारा फाइनल रिजल्ट हो जाएगा। तो चाहे तो आप इसको और सिंप्लीफाई कीजिए, जीरो माइनस थ्री आयोटा की फॉर्म, इसको, इसको हम कह सकते हैं plus minus minus zero minus three iota, form है इसकी ए प्लस बी आयोटा की फॉर्म। ओके, सी पार्ट देखते हैं, सी पार्ट है जीरो, तो यहाँ पर तो ऐसा करते हैं हम लोग, एक तो हमें और चाहिए ही चाहिए, मतलब कि जैसे ये जीरो है तो अभी तो हमें इसको दो टर्म्स में दिखाना है, यानी एक रियल टर्म और एक इमेजिनरी टर्म, तो इसके साथ हम एक जीरो और ऐड कर देते हैं, जीरो और इंटू आयोटा कर देते हैं। ओके, तो हम इसको क्या कहेंगे, जीरो प्लस जीरो आयोटा बन गया ए प्लस बी आयोटा की फॉर्म, बस यही हो जाएगा इसका फाइनल आंसर। ओके, तो ये हो गया इसका क्वेश्चन टू भी कंप्लीट। तो आज के वीडियो में इतना ही करते हैं और नेक्स्ट वीडियो में करेंगे इसके आगे के क्वेश्चंस। Thank you.